नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने आज मध्य प्रदेश को प्रदेश की सबसे लंबी सुरंग की सौगात दी। 1004 करोड़ रुपए की लागत से बनी मोहनिया टनल का लोकार्पण गडकरी ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मौजूदगी में किया। टनल झांसी को रांची से जोड़ने वाले नेशनल हाईवे 39 पर बनी है। मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि मोहनिया टनल भारत की अनूठी सुरंग है, जिसमें सबसे नीचे टनल, फिर बाणसागर की नहर और सबसे ऊपर पुराना सड़क मार्ग है। ये ऑप्टिकल फाइबर युक्त टनल है, जिसमें प्रत्येक 300 मीटर के बाद एक टनल से दूसरे टनल में जाने के लिए रास्ता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शनिवार को सीधी जिले में भी एक्शन मोड में दिखे। उन्होंने मंच से ही डीईओ, नैकिन के प्रभारी तहसीलदार और कटनी मनरेगा अधिकारी को सस्पेंड कर दिया। वे यहां मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान के अंतर्गत स्वीकृति पत्र वितरण कार्यक्रम में भाग लेने आए थे। सीधी में सभा को संबोधित करते हुए CM Shivraj Singh चौहान ने कहा कि मनरेगा परियोजना अधिकारी प्रदीप शुक्ला की कई शिकायतें मिली है। सीधी में पदस्थ रहने के दौरान उन्होंने कई गड़बड़ियां की है। वे अभी कटनी में पदस्थ हैं, वहां भी गड़बड़ी कर रहे हैं, इसलिए यहां के पूर्व मनरेगा अधिकारी को मैं तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर रहा हूं। इंदौर में भारतीय प्रवास सम्मेलन व ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को लेकर अधिकांश महकमे तैयारियों में लगे हैं। इसमें मुख्य रूप से जिला प्रशासन और नगर निगम की भूमिका खास है। शनिवार को इन दोनों आयोजनों की तैयारियों की समीक्षा करने के लिए नगरीय प्रशासन एवं आवास विभाग के प्रमुख सचिव नीरज मंडलोई इंदौर आए। उन्होंने कहा कि तैयारियों के लिहाज से अगले 20 दिन सभी के लिए महत्वपूर्ण हैं। मध्य प्रदेश के बैतूल में बोरवेल में फंसे छह साल के बच्चे की मौत हो गई। चौरासी घंटे बाद बच्चे का शव बाहर निकाला गया। कलेक्टर अमनवीर सिंह बैस ने बताया कि बोर 400 फीट गहरा है। बच्चा करीब उनतालीस फीट की गहराई में फंसा था। रेस्क्यू टीम ने बोर के समानांतर चौवालीस फीट गड्ढा खोदा था। इसके बाद 9 फीट की हॉरिजॉन्टल सुरंग खोदी गई थी। इंदौर में एक व्यक्ति राशन की दुकान से मिलने वाले अनाज को पीस पीस कर करोड़पति बन गया। गरीबों को चूना लगाकर उसने खुद के आटे का ब्रांड बना लिया और लॉकडाउन के बाद इंदौर में ही सात मकान भी बना लिए। आरोपी मोहम्मद इमरान, पिता बाबू खान अब पुलिस की गिरफ्त में है। बताया जा रहा है कि आरोपी कांग्रेस के एक बड़े नेता का दामाद है, जिसे बचाने के लिए वकीलों की टीम भी थाने पहुंची थी। इंदौर में बढ़ती लव जिहाद की घटनाओं के चलते बजरंग दल ने शहर के रेस्टोरेंट और कैफे में छापामारी अभियान चला रखा है। इसी कड़ी में बजरंग दल कार्यकर्ताओं को यह सूचना लगी कि एमआईजी थाना क्षेत्र के स्थित एक कैफे में हिंदू युवती मुस्लिम युवक के साथ बैठी हुई है और लड़का अश्लील हरकतें कर रहा है। अतः बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने मौके में पहुंचकर युवक को पकड़ा और पिटाई कर पुलिस के हवाले कर दिया।
दमोह जिले की पथरिया रेलवे स्टेशन के रैया फाटक के पास रात करीब 12 बजे 27 मवेशी हजरत निजामुद्दीन हमसफर एक्सप्रेस ट्रेन से टकरा गए, जिससे सभी की मौत हो गई। टक्कर इतनी जोर से हुई कि सभी मवेशी हवा में उछलकर ट्रैक से कई फीट दूर इधर उधर जाकर गिरे और सभी की मौत हो गई। सुबह स्थानीय लोगों की खबर के बाद जीआरपी पुलिस मौके पर पहुंची और घटनास्थल की जांच की। दिसंबर के दूसरे हफ्ते बाद सर्दी का मिजाज अब बदलने लगा है। इस दौरान दिन में सर्दी का असर ज़्यादा है। दिन का पारा सामान्य से तीन डिग्री लुढ़कने से ठंडी बढ़ी है, जबकि रात का पारा एक दिन पहले एक डिग्री कम हुआ था। लेकिन अब सामान्य होने के बावजूद रात में भी कपकपी है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक अगले दो दिन बाद इंदौर सहित आसपास के क्षेत्रों में बारिश के आसार हैं। इसके चलते शीतलहर की शुरुआत भी हो सकती है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।